नबस्कार दोस्तों मैंरामनकुमार स्वागत करते हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग डाल्टन का पर्माणु सिद्धान देखने जा रहे हैं तो दोस्तों पर्माणु की को समझने के लिए सन 1808 EC में जान डाल्टन ने एक परियोगों के आधार पर एक सिद्धान्त दिया था जिसे हम डाल्टन का पर्माणु सिद्धान्त कहते हैं उन्होंने पर्माणु सिद्धान्त में बहुत सारी बाते इंपोटेंट बाते हम लोगों को बताई थी आए देखते हैं जोन डाल्टन ने बताया था कि यदि किसी द्रव्य को काटना शुरू करे तो उसका जो सबसे छोटा हिस्सा बचेगा उसे हम लोग कहेंगे परमाडू यानि कि अगर काटते हैं किसी भी तो काटते चले जाए किसी भी द्रव्य को तो सबसे छोटा हिस्सा यानि कि सबसे सूक्सम जिसे हम नहीं काट सकते हैं उसे उन्होंने नाम दिया था परमाडू और उसके बारे में कहा था कि द्रव्य का अती सूक्सम एविभाज्य करणों से मिलकर बना होता है जिसे हम परमाणू कहते हैं नेक पॉइंट उन्हों ने बताय था कि एक तत्व के सभी परमाणू गुनों में समान होते हैं मान लेजिए कोई तत्व है उक्षीजन उनके अनुसार की उक्षीजन के सभी परमाणू उक्षीजन जिन जिन परमाणू से मिलकर बना होता है उन सभी परमाणू के गुन कैसे होंगे समान होंगे नेक्स्ट पॉइंट और ने बताये था कि इस परमाणू को नैतो उत्पन किया जा सकता है और नहीं नष्ट किया जा सकता है यानि कि ये परमाणू जो होते हैं वे एविनाशी होते हैं अतिशुक्षम तो होते ही हैं साथ में एविनाशी भी होते हैं नेक्ट पॉइंट और ने बताए था कि एक से अधिक तत्तो के परमाडू निश्चित अनुपात में मिलकर योगिक या अडू बनाते हैं अर्थात जब एक से अधिक तत्तो के मान लिए जी एच मिला और ओक्सिजन मिला तो ये मिलकर के बनाएंगे एच टू ओ मिलकर के क्या बनाएंगे एच टू ओ बनाएंगे तो योगिक बन जाएगा एक और ये योगिक जो बनेगा हमेशा निश्चित अनुपात में परमाडू के या तत्तो के मिलने से बनेगा नेक्ट पॉइंट उन्हें ने बताए था कि परमाणू को हम किसी भी बहुतिक एवम रसायनिक विदी द्वारा विभाजित नहीं कर सकते अर्थात परमाणू एविभाज्य होता है तो दोस्तो जोन डाल्टन ने ये परमाणू सिधान्त दिया था और इस परमाणू सिधान्त में कुछ कमिया भी थी आईए देखते हैं एक बार डाल्टन ने बताया था कि परमाणू एविभाज्य होता है देकि जब डाल्टन ने परमाणू सिधान्त दिया था तो उन्होंने बताया था कि परमाणू एविभाज्य होता है यानि कि आप हम उसे विभाजित नहीं कर सकते लेकिन जो परमाणू होता है वह इलेक्ट्रोन, और न्यूट्रोन से मिलकर बना होता है और इनको विवाजित भी किया जा सकता है तो ये जो डाल्टन के सिद्धानत की परमुक कमी थी नेक्ट पॉइंट पर चलते नेक्ट पॉइंट देखते हैं डाल्टन ने बताया था कि एक तत्यु के सभी परमानू द्रव्यमान आकार आधि गुड़ों में समान है लेकिन जब समस्थानिक की उपस्तिती होगी तो इन परमानों का द्रव्यमान तथा आकार भिन-भिन हो सकता है तो यह कमी थी नमबर दो पॉइंट नेक पॉइंट देखते हैं यह सिदान्त गेलुसेक के गैसिय आयतन की नियम की व्याक्या नहीं करता यानि कि जोन डाल्टन ने जो सिदान्त दिया था व्याक्या नहीं करता तो दोस्तों यह था जोन डाल्टन का जिदान्त आपको वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट वोक्स में अपनी राय जरूर दीजेगा वीडियो को जाज़ादा शेयर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार